नालंदा विश्वविद्यालय एक ऐसा संस्थान जिसे Takshshila के बाद दुनिया का दूसरा सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय कहा जाता है। संपूर्ण विश्व में भारतीय उपमहाद्वीप को पहचान दिलाने वाले संस्थानों में यह उल्लेखनीय रहा है। इसकी स्थापना गुप्त काल के दौरान पांचवी सदी में हुई थी। उस समय कुमार गुप्त प्रथम ने इसकी नींव रखी थी। तब यह दुनिया का पहला आवासीय विश्वविद्यालय था। यह प्राचीन भारत का उच्च शिक्षा का सबसे महत्वपूर्ण केंद्र हुआ करता था। इसके परिसर में कई कमरे थे और सात बड़े बड़े कक्ष थे। इसके अलावा अध्ययन के लिए नौ मंजिला विशाल पुस्तकालय भी था, जिसे dharmgunj नाम दिया गया था, जिसका मतलब सत्य का पर्वत था। पुस्तकालय में ढेरों किताबें थी। इस पुस्तकालय के तीन भाग थे, जो रत्नरंजक, ratnodhati और ratnsagar नाम से जाने जाते थे। परिसर में पढ़ने के लिए विद्यार्थियों का चयन मेरिट के आधार पर होता था और छात्रों को निःशुल्क शिक्षा दी जाती थी। इतना ही नहीं, उनका रहना और खाना भी पूरी तरह से निःशुल्क होता था। नालंदा विश्वविद्यालय में देश ही नहीं विदेशों से भी विद्यार्थी पढ़ने आते थे। उस समय दस हजार से ज़्यादा विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण करते थे, जिनके मार्गदर्शन के लिए 2700 से ज़्यादा अध्यापक नियुक्त थे। पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व से बारहवीं शताब्दी यानी करीब 800 साल तक यह ज्ञान का शीर्ष केंद्र रहा। कोरिया, japan, चीन, तिब्बत, इंडोनेशिया, ईरान, ग्रीस और मंगोलिया समेत कई अन्य देशों के छात्र भी नालंदा शिक्षा ग्रहण करने आते थे। चीन के विख्यात बौद्ध भिक्षु जुआन झोंग भी यहाँ से धर्म ग्रंथ साथ ले गए, जिसका बाद में चीनी भाषा में अनुवाद किया गया। यह भी ज्ञात है कि चीन के प्रसिद्ध यात्री हेनसांग भी सातवीं शताब्दी में यहाँ आए थे। इस विश्वविद्यालय में छात्रों को literature, astrology, psychology, law, astronomy, history, maths, economics सहित कई विषयों को पढ़ाया जाता था। छात्रों की फेहरिस्त में कई ऐसे नाम हैं जिन्हें आज संपूर्ण विश्व में ख्यातिलब्ध विद्वानों के रूप में जाना जाता है। harshvardhan, धर्मपाल, वसुबंधु, धर्मकीर्ति, ayurved, nagarjuna आदि कई ऐसे नाम हैं जिन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण की और यहाँ से अर्जित ज्ञान को विश्व में फैलाया। जब nalandauniversity की ख्याति उरूज पर थी, तभी एक विदेशी आक्रांता की नजर उस पर पड़ी। इसकी प्रसिद्धि से जलने वाला बख्तियार खिलजी नालंदा आया और कहते हैं कि उसने उसे जला डाला, मगर इसके ध्यान की चमक को जानने वालों ने याद रखा। बाद की पीढ़ियों ने भी इसका इतिहास सहेज कर रखा। सैकड़ों साल बाद 2006 में जब तत्कालीन राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम आजाद ने बिहार विधानसभा में अपने संबोधन के दौरान nalandauniversity में जान फूंकने का प्रस्ताव रखा, फिर क्या था, बाहरी देश भी इस विश्वविद्यालय को पुनर्जीवित करने में रुचि दिखाने लगे। सिंगापुर सरकार की तरफ से प्रस्ताव आए थे और चर्चा भी शुरू हुई कि नालंदा विश्वविद्यालय को एक बार फिर से एशिया में ज्ञान का केंद्र बनाने का गौरव मिले। नालंदा विश्वविद्यालय का परिसर 160 हेक्टेयर यानी लगभग 400 एकड़ में तैयार हो रहा है। गौरवशाली अतीत को समेटे हुए इसे आधुनिकता का बौद्धिक जामा पहनाया जा रहा है। राजगीर की पहाड़ियों के बीच बन रहा नया नालंदा विश्वविद्यालय इसकी शैक्षणिक महत्ता के साथ साथ प्राकृतिक शोभा बढ़ाने वाला होगा। चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।